हॅलो एवरीवन, कशा आहात तुम्ही? बेटा माझं नाव आहे फरहान, मी आहे तुमच्या केमिस्ट्री टीचर आणि आज आपला आहे सेकंड चैप्टर। सेकंड चैप्टर कुठला बेटा? ACID BASES AND SALT, केमिस्ट्री मधला सेकंड चैप्टर, ठीक है। और आज हम कहाँ पर हैं? यथार्थ बैच में। किसके लिए आए? नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए। तो बेटा यथार्थ बैच किसके लिए आप तो पता ही है, है ना, नाइन्थ स्टैंडर्ड के। अगर आप स्टेट बोर्ड में हैं तो आपके लिए बैच एकदम परफेक्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स के सारे, यानी सारा पूरा का पूरा सिलेबस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स का कंप्लीट सिलेबस। तो आज हम पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री और केमिस्ट्री का अपना सेकंड लेक्चर। पहला तो अपना हो चुका है, पहला चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया, अभी उसमें तीन लेक्चर थे तो तीनों की तीन वो कंप्लीट हो गया। अभी अपना क्या कौन सा है? Second chapter. सेकंड चैप्टर का ये पहला लेक्चर है। इसमें हम क्या क्या कंप्लीट करेंगे, क्या क्या डिस्कस करेंगे, आओ देखते हैं फटाफट से। तो देखो इसमें हम कंप्लीट करने वाले हैं acidic radicals and basic radicals. इसके बारे में आपको समझाएंगे कि एसिडिक रेडिकल्स कहते हैं किसको है और बेसिक रेडिकल्स किसको कहते हैं और इनके मिलने से क्या बनता है। फिर आयनिक कंपाउंड के बारे में थोड़ा सा समरी पढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा ना रिकैपिटुलेशन, मतलब थोड़ा समरी पढ़ेंगे। डिसोसिएशन ऑफ आयनिक कंपाउंड, मतलब कैसे आयनिक कंपाउंड डिसोसिएट हो जाते हैं, एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, वो हम देखेंगे। और उसके बाद Arrhenius theory of ACID And BASES। तो ये बहुत ही बहुत ही बेसिक सी बातें करने वाले आज हम, है ना। यहाँ पर बहुत डिटेल में चीजें नहीं जाने वाली, बहुत बेसिक बेसिक बातें, मतलब आयंस क्या होते हैं, रेडिकल्स क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, वो सारी बातें आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो फटाफट से शुरू करते हैं, है ना, फटाफट से शुरू करते हैं। तो पहला जो पार्ट है बेटा, फर्स्ट पार्ट है, हम पहले समझ लेते हैं कि शुरुआत जो ACID बेस की है वो कैसे है। तो देखो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपाउंड की, ठीक है। कंपाउंड सबको पता है, है ना, कंपाउंड को सब, सबको पता है कंपाउंड क्या होता है, है ना। तो कंपाउंड को हम तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं, मतलब तीन, उसको तीन पार्ट में कैटेगराइज कर सकते हैं, ऐसा बोलो। पहला क्या होगा? पहला होगा ACID, है ना, दूसरा होगा बेस और तीसरा होगा सॉल्ट, ठीक है। अगर हम तीन पार्ट में इसको कैटेगराइज कर लें तो सर मुझे ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा ACID है, कौन सा बेस है, कौन सा सॉल्ट है? तो कुछ लोग ऐसा भी बताते हैं कि भाई जो ACID होता है ना वो है, होता है खट्टा, अम्बट, एकदम सॉर इन टेस्ट। और बेस कैसे होते हैं? बेस होते हैं एकदम बिटर, कड़वा, कड़वे टेस्ट में होते हैं, बिटर टेस्ट होता है, कड़वा टेस्ट। तो सर ACID खट्टे होते हैं और बेस बिटर होते हैं, तो जो कुछ खट्टा है वो सब ACID और जो कुछ कड़वा है वो सब बेस, ठीक है, मोटा मोटा समझ लेते, ठीक है। लेकिन सर मैं सारे चीजों को टेस्ट कर सकता हूं, सारे ACID को टेस्ट कर सकता हूं मैं? ये तो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि कुछ ACID तो बड़े डेंजरस होते हैं भाई, कुछ ACID तो माइल्ड भी होते हैं, ठीक है, है ना। ACID भी कितने प्रकार के होते हैं, इसमें भी दो टाइप के हो सकते हैं। एक कैसे हो सकते हैं, जो कि ले-, जिसकी जो, जो वीक ACID बोलते हैं उनको, है ना, जिसकी स्ट्रेंथ कम होती है। तो ACID हमारे पास दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो वीक हो सकता है और एक कैसे हो सकते हैं, बड़ा स्ट्रॉन्ग वाले हो सकते हैं, ठीक है, ये ये दो टाइप के ACID. अब वीक वाले तो ठीक है सर, लेकिन स्ट्रांग वाले अगर मैंने मेरी स्किन पे भी रखा ना तो स्किन पूरी बर्न हो जाएगी, जल जाएगी। अब अगर जल सकती स्किन के ऊपर रखने से तो टेस्ट करूंगा तो हो गया फिर स्वाहा। तो मुझे क्या करना है, अब मैं सबको तो टेस्ट कर नहीं सकता, तो अब ये प्रॉपर्टी अगर है भी इनके अंदर तो मुझे पता नहीं चलेगा ना, क्योंकि मैं सबको टेस्ट ही नहीं कर सकता। तो जब टेस्ट नहीं कर सकता तो मुझे कैसे पता चलेगा सर ये ACID है कि नहीं? ठीक है, तो इसके लिए और एक तरीका ये होता है कि सर इसको आप टेस्ट कर सकते हो। टेस्ट का मतलब क्या होता है, टेस्ट नहीं बोल रहा हूं मैं, टेस्ट। टेस्ट कैसे कर सकते हो, इसका लिटमस टेस्ट होता है। क्या बोलते हैं उसको, लिटमस, लिटमस टेस्ट। अब लिटमस क्या होता है, लिटमस एक पेपर होता है, उस पेपर को हम डिप करते हैं और वो पेपर का कलर चेंज हो जाता है। तो ये हम पढ़ेंगे इंडिकेटर्स में कि ये कैसे काम करता है। अभी के लिए हम सिर्फ समझ रहे हैं बेसिक बेसिक बातें। ये चैप्टर एक्चुअली काफी डिटेल में है, आगे हम बहुत कुछ पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए हम समझ रहे हैं कि ACID BASES AND SALT को जनरली कैसे पहचानेंगे हम, है ना। तो पहला तरीका तो ये था कि सर टेस्ट कर सकते थे, वो तो पॉसिबल अब नहीं है सबके साथ, क्योंकि ये सब प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरा, जो बेस होते हैं वो भी बिटर होते हैं, तो सारे बेस को मैं टेस्ट कर सकता हूँ कि नहीं? कुछ बेस स्ट्रांग होते हैं, कुछ वीक होते हैं, अगेन वहां पर भी प्रॉब्लम है। कुछ हमारे हेल्थ के लिए बहुत डेंजरस हो सकते हैं, तो वो भी मैं टेस्ट नहीं कर पा-, कर सकता, ठीक है। तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, इसको भी हम क्या करेंगे बाद में, इसका भी टेस्ट करेंगे। कौन सा टेस्ट करेंगे, सेम टेस्ट करेंगे, ये वाला, ठीक है, लिटमस टेस्ट, ठीक है। तो सर ये तो टेस्ट होगा, आप टेस्ट जब तक नहीं है, टेस्ट भी नहीं कर सकते, तो कैसे पहचाने? तो क्या मैं देख के पहचान सकता हूं? सर आप एक नाम लिख दो, एक कंपाउंड का नाम लिख दो, मैं देख के पहचान, एच सी एल, अच्छा ये ACID है, एच एन ओ थ्री ये क्या है, अच्छा ये ACID है, और के ओ एच ये क्या होगा, बेस। तो कैसे पहचानेंगे इसको, है ना? तो जरूरी नहीं है ना सब कुछ को टेस्ट ही करेंगे, सब कुछ को टेस्ट ही करेंगे, नहीं, हम बिना टेस्ट किए, बिना टेस्ट किए भी कुछ कंपाउंड को पहचान सकते हैं। कुछ लिमिटेड कंपाउंड्स हमारे पास ऑलरेडी है जिनको हम स्टडी करेंगे आज, और उनको स्टडी करके ये बताएंगे कि इसमें से कौन सा ACID होगा, कौन सा बेस होगा, कौन सा सॉल्ट होगा। अगर आप सॉल्ट की बात कर रहे हो ना, तो आपको ना आपने देखा रहेगा कि सॉल्ट में मैंने कोई टेस्ट लिखा नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका कोई फिक्स टेस्ट नहीं होता है, इसका नो फिक्स्ड टेस्ट, यहाँ पे कोई फिक्स टेस्ट नहीं मिलता आपको सॉल्ट के केस में, तो इसलिए मैंने सॉल्ट के बारे में बात नहीं की, है ना। कई बार ये खट्टे हो सकते हैं, कई बार कड़वे हो सकते हैं, कई बार कुछ अलग ही टेस्ट हो सकता है, तो इसीलिए हम इनके बारे में बात नहीं की। सॉल्ट कई बार नमकीन भी हो सकते हैं, सॉल्टी भी हो सकते हैं, है ना, जैसे N A C L common salt, लेकिन उसके बारे में हम बात इसलिए नहीं करें क्योंकि उनका कोई फिक्स्ड टेस्ट है ही नहीं। चलो, तो अब ये जो प्रॉपर्टीज आपने बता दी टेस्ट करके, ये करके, वो करके, तो इनसे तो सारा कुछ क्लैरिटी नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही है? क्योंकि सबको हम टेस्ट कर नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम क्या करें, तो हमारे पास एक टेबल है, हमारे पास एक टेबल दी गई है बुक के अंदर, और वो टेबल कुछ इस तरह से है जिसमें हमें रेडिकल्स के बारे में बताया गया है कि कुछ बे-, बेसिक रेडिकल्स हैं, कुछ एसिडिक रेडिकल्स हैं, और टाइप ऑफ कंपाउंड उनसे हमें पता लगाना है, ठीक है, और उनका नाम भी लिखना है। तो इनका नाम वाम तो हम लोग लिख ही लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पहले हम समझते हैं कि ये काम कैसे करते हैं, है ना। इसमें से बेसिक रेडिकल्स कौन सा होगा, एसिडिक रेडिकल्स कौन सा होगा। तो बच्चों एक सिंपल सा बात बता दो, जब कभी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, देखो देखो ध्यान से सुनो ये बात, एकदम ध्यान से, है ना, कुछ करो मत।
जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है ना, जनरली अगर आप इसमें देखो, जनरली अगर इसमें आप देखो तो होता क्या है, ये देखो ये जो एच सी एल है, एच एन ओ थ्री है, इसमें जो फर्स्ट पार्ट होता है ना, जैसे मान लीजिए एच सी एल लिखता हूँ मैं, एच सी एल, तो इसका फर्स्ट पार्ट हो गया, ये इसका सेकंड पार्ट हो गया, ऐसे ही होता है ना, कम से कम दो तो आपको चाहिए ना एक मॉलिक्यूल बनाने के लिए। तो दो एलिमेंट में आपका पहला एलिमेंट ये, दूसरा एलिमेंट ये, तो जनरली जो पहला वाला होता है वो पॉजिटिव होता है और जो दूसरा होता है वो कैसा होता है, नेगेटिव होता है। ये एक नॉर्मल बिहेवियर है, नॉर्मल नेचर है किसका, मॉलिक्यूल का, ऐसे हम उसको लिखते हैं, ठीक है। तो अब आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत यहाँ पर पड़ेगी भी नहीं, क्यों? क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी हिंट दे दिया है ना। तो जैसे एच सी एल में पहला वाला क्या है पॉजिटिव, दूसरा वाला क्या है नेगेटिव। तो सिमिलरली अगर आप देखो यहाँ पर है ना, ये एच प्लस लिखा है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये H प्लस, ये सी एल माइनस, तो पहला वाला पॉजिटिव, दूसरा वाला नेगेटिव। अब एच एन ओ थ्री देखो, तो यहाँ पर देखो ध्यान से जरा, एच एन ओ थ्री, तो यहाँ पर H एक पार्ट है और एन ओ थ्री एक पार्ट है, इसको हम बोलते हैं poly atomic, poly atomic molecule. Poly atomic जो मॉलिक्यूल या पॉली एटॉमिक आयंस में भी इसको कैटेगराइज कर सकते हैं, क्योंकि इसके ऊपर अब चार्ज आ जाएगा। तो पॉली एटॉमिक का मतलब है जिसके पास मोर देन वन एलिमेंट हो। अब इसके पास दो, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा है ना, पॉली एटॉमिक बोल सकते हैं इसको। तो ये पॉली एटॉमिक आयन की कैटेगरी में चला जाएगा। तो पॉली एटॉमिक जो आयन है, अब ये एन ओ थ्री उसमें से आ जाएगा, तो अब इसको दो पार्ट में डिवाइड करो, तो ये एक पार्ट H और एन ओ थ्री वाला एक पार्ट। तो यहां पर मैं लिख देता हूं H प्लस और एन ओ थ्री है ना, एन ओ थ्री, ये क्या हो जाएगा मेरा एसिडिक रेडिकल्स, ठीक है। तो अब देखो दो चीजें, अब मैं यहाँ पे चार्ज लिखते जाऊंगा, ठीक है। चार्ज आप समझ लेना कि ये प्लस ये माइनस ही है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो एच बी आर, तो यहाँ पर सिंपल सी बात है H प्लस में हो जाएगा और बी आर ये क्या हो जाएगा, ब्रोमीन है, ये माइनस में आ जाएगा। फिर H two S O four again hydrogen है, तो हाइड्रोजन किस में आ जाएगा, प्लस, और एस ओ फोर किस में आ जाएगा, ये एस ओ फोर किस में आ जाएगा, माइनस। यहाँ पर देखो एच थ्री है ना, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये जो एच टू है ये एच थ्री है, ये क्या हो जाएगा प्लस, और बी ओ थ्री है ना, ये जो बी ओ थ्री आप देख रहे हो ये क्या हो जाएगा, बी ओ थ्री माइनस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। फिर से आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो क्या एन ए ओ एच, तो एन ए क्या है यहाँ पर देखो, एन ए ये प्लस हो जाएगा और ओ एच ये हो जाएगा हमारा नेगेटिव, ठीक है, ये हो गया नेगेटिव, ठीक है। अब क्या बचा, अब देखो के ओ एच, तो ये देखो के ये पॉजिटिव और ओ एच अगेन नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। फिर हमारा सी, सी ए यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, तो सी ए और ओ एच है ना अगेन, ठीक है, ऐसे। फिर ये एन एच फोर है, ठीक है, एन एच फोर क्या होता है, अमोनिया, अमोनियम, तो अमोनियम क्या होता है पॉजिटिव, और ओ एच क्या हो जाता है नेगेटिव। एन ए सी एल, तो एन ए हो जाएगा प्लस और सी एल हो जाएगा, सी एल हो जाएगा हमारा माइनस। फिर हमारा क्या है अगेन सी ए, सी ए और एन ओ थ्री, सी ए और एन ओ थ्री, तो सी ए हमारा अगेन क्या हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस। तो आप देख रहे हो जनरली क्या हो रहा है, पहला वाला पार्ट जो है वो पॉजिटिव और सेकंड पार्ट क्या है हमारा नेगेटिव। अब देखो ऐसे ही नीचे आ रहे हैं हम लोग, ये हो गया वापस पोटेशियम के और यहाँ पर क्या है एस ओ फोर, ठीक है, तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अब यहाँ पर देखो अगेन सी सी एल, तो सी ए क्या होगा प्लस, सी एल माइनस, और लास्ट वाला अगेन अमोनियम है तो एन एच फोर, ये तो आपको पता चल गया ये प्लस होता है, और एस ओ फोर नेगेटिव होता है, ये भी आप जान चुके हो। तो बेटा अब देखो ये जो टेबल यहाँ पे बनी गई है, है ना, अब ये टेबल आप जो देख रहे हो ये बन गई है। अब इस टेबल के अकॉर्डिंग हम क्या कह रहे हैं, हमारे पास बेसिक रेडिकल्स भी आ गए, हमारे पास एसिडिक रेडिकल्स भी आ गए हैं। तो अगर मेरे पास बेसिक और एसिडिक है तो क्या अब मैं पहचान सकता हूँ? क्या अब मैं पहचान सकता हूँ? बिल्कुल पहचान सकता हूँ। कैसे पहचानूंगा, आओ देखो। तो पहचानने के लिए सिंपल सा टेक्निक ये है, अगर कभी भी आपको बेसिक रेडिकल में, क्या बोला मैंने, कभी भी आपको बेसिक रेडिकल्स में, यहाँ पे मैं लिख रहा हूं बेसिक रेडिकल्स, बेटा कभी भी आपको बेसिक रेडिकल में अगर H plus दिख जाए, क्या दिख जाए, क्या दिख जाए, बेसिक रेडिकल्स में H plus, ठीक है, बेसिक रेडिकल में H plus दिख जाए, ठीक है, बेसिक रेडिकल में H plus दिख जाए तो क्या कहेंगे हम इसको, क्या कहेंगे, H plus को क्या कहेंगे, ये जो H plus आपको दिख गया इसका मतलब ये है कि ये क्या है, एक ACID है। क्या है ये, ACID, ठीक है, क्या है ये बड़ा ACID है। इसको जरा ध्यान से देखो, ये ACID हो जाएगा। समझ में आ गई बात? अगर बेसिक रेडिकल्स में H plus दिख जाता है, क्या बोला, बेसिक रेडिकल्स, ये देखो बेसिक रेडिकल में H plus जहां दिख रहा है, H two plus या H three, ये जो है ना H plus basically मैं कह रहा हूं, जहां पर भी H के साथ प्लस आपको दिख रहा है वो क्या है, वो एक ACID है। क्या है, एक ACID है। ओके ठीक है। दूसरी बात हम कहें, अगर मेरे पास एसिडिक रेडिकल है ना, एसिडिक बेसिक रेडिकल लिखा मैंने, अब एसिडिक रेडिकल्स लिख रहा हूं, तो अगर मेरे पास एसिडिक रेडिकल में आपको दिख जाए OH नेगेटिव, क्या बोला मैंने, एसिडिक रेडिकल में अगर आपको OH नेगेटिव दिख जाए, क्या दिख जाए, OH नेगेटिव, तो इसको मैं क्या कह सकता हूं, इसको मैं कह सकता हूं बेस। क्या बोलूंगा मैं इसको, बेस, ठीक है। बेसिक रेडिकल में H plus, एसिडिक में OH माइनस, तो आप ACID और बेस का पता लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या, उसके बाद क्या, बाकी का क्या, तो बाकी में जैसे अगर मैं एक मेटल और एक नॉन मेटल, आप देखो ना ध्यान से, जहां पे एक मेटल और एक नॉन मेटल है, मेटल नॉन मेटल दिख रहा है, मेटल नॉन मेटल दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पे देखो metal non metal, metal non metal, तो एक तो मेटल नॉन मेटल आपको कहीं दिख जाए बेटा, क्या मेटल और नॉन मेटल कहीं दिख जाए। और दूसरा एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, इस ACID में कहां दिखा, ये देखो ये ACID में, इस ACID में इस H को हटा के अगर मैं कोई मेटल लगा दूं, क्या बोला मैंने, इस ACID में, मान लो एक ACID का एग्जांपल लेता हूं मैं, HCl, ठीक है, ये ACID है, मैंने कहा जहां पर भी H प्लस दिखी जाएगा बेसिक रेडिकल में तो वो क्या हो जाएगा, ACID हो जाएगा। जैसे कि HCl में बेसिक क्या हो गया, H प्लस, तो ये क्या हो जाएगा, ACID. अब इस HCl में अगर मैं H को हटा देता हूं, इस H को हटा दिया और इस जगह पे कोई भी मेटल लगा लेता हूं, जैसे कि Na सोडियम एक मेटल है, Mg एक मेटल है, है ना, Ca, Ca एक मेटल है, कोई भी मेटल आप लगा दो, ये सब मेटल के मैं नाम बता रहा हूं, आप इस मेटल को H की जगह पे लगा दो तो क्या हो जाएगा, वो एक सॉल्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा। तो उसे हम सॉल्ट कहेंगे। तो हम क्या करते हैं, किसी भी ACID में अगर हाइड्रोजन को हटा दिया जाए, हाइड्रोजन को हटा के उसकी जगह पे एक मेटल लगा दिया जाए, तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे सॉल्ट। उसको मेटालिक सॉल्ट भी कह सकते हैं और सॉल्ट भी कह सकते हैं। तो सिमिलरली अगर आप यहाँ पे देखो, ये देखो NaCl, देख रहे हो NaCl, अगर आप देखो HCl को और NaCl को, तो क्या हुआ है, H को हटाया गया है और Na लगाया गया है। अब आप देखो CaCl, क्या हो गया यहाँ पे, CaCl, तो CaCl में क्या हुआ है, H को हटाया उसकी जगह पे Ca लगा दिया। 2 कहाँ से आया, इसकी वैलेंसी है ये, इस वजह से आया। इसी तरीके से आप इसको देखो, मैं कलर चेंज कर देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए और अच्छे से। ये देखो H2SO4, ये क्या है, सल्फ्यूरिक ACID है। सल्फ्यूरिक ACID में से अगर मैं H को हटा दूं, सल्फ्यूरिक ACID में से मैं H को हटा के क्या लगा देता हूं, K लगा देता हूं, तो क्या हो जाएगा, एक सॉल्ट बन जाएगा। क्या बनेगा, एक सॉल्ट बन जाएगा। क्या किया मैंने, हाइड्रोजन हटा दिया और मेटल लगा दिया। ऐसे ही आप किसी भी ACID में हाइड्रोजन हटा दो और मेटल लगा दो तो क्या हो जाएगा, वो सॉल्ट बन जाएगा। ठीक है, तो आप देखो यहाँ पर एग्जाम्पल, अब इनका नाम लिखना है, नाम लिख देते हैं। तो ये हाइड्रोक्लोरिक ACID है, HNO3, इसको बोलते हैं नाइट्रिक ACID. ठीक है, ये है नाइट्रिक ACID. HBr, तो ये हाइड्रो जैसे क्लोरिक होता है ऐसे ब्रोमिक होता है। ठीक है, जैसे क्लोरिक है ऐसे ब्रोमिक है, तो हाइड्रोब्रोमिक। ये कलर आपको दिख रहा है क्या? मैं दूसरा कलर ले लूँ, एक सेकेंड, कलर चेंज कर लेते हैं, आपको दिख रहा है क्या नहीं, आई डोंट नो। ये ठीक है, ठीक है, तो ये हाइड्रोब्रोमिक हो जाएगा, ब्रोमिक, हाइड्रोब्रोमिक ACID आप लिख लेना। H2SO4 सल्फ्यूरिक होता है, सल्फ्यूरिक ACID आप लिख लेना। ठीक है, तो जो ACID है मैंने एक बार लिख दिया, बाकी वो को जब चेंज करूंगा तो मैं बता दूंगा। ये H three B O, H three B O three, ये क्या है, बोरिक है, बोरिक ACID. ठीक है, बोरिक ACID. उसके बाद है NaOH। अब देखो यहाँ पे चेंजेस आ रहा है तो मैं कलर भी चेंज कर देता हूँ, कुछ येलो दे देते हैं, येलो नहीं, ब्लैक ले लेते हैं, चलो ब्लैक से लिखते हैं। NaOH क्या है, ये Na सोडियम होता है, तो इसको बोलेंगे सोडियम, और OH को बोलते हैं हाइड्रोक्साइड। क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पे सोडियम हाई, कहाँ लिखूं मैं, जगह थोड़ा कम पड़ रहा है, चलो छोटा लिख देता हूँ, सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड, ठीक है। NaOH को क्या बोलेंगे? सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसी तरीके से इसको क्या बोलेंगे? पोटेशियम, ठीक है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये सेम रहेगा। ये क्या है? कैल्शियम हो जाएगा ना, कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है बेटा। अब समझ में आ रहा है? NH4, ये NH4 क्या होता है? NH4 आपको कहीं पर भी दिख जाए ना, ये लिख लो साइड में, है ना, NH4, इसको बोलते हैं अमोनियम। इसका नाम क्या है? अमोनियम, अमोनियम, ठीक है, अमोनियम तो बोलते हैं अमोनियम। थोड़ा अच्छे से लिख देता हूं मैं, अमोनियम, ठीक है बेटा, ये है अमोनियम। NH4 आपको कहीं पर भी दिख जाए तो अमोनियम, तो ये क्या है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा, ठीक है। अगेन क्या बोला मैंने? अमोनियम हाइड्रोक्साइड। चलो, तो इसका नाम तो मैंने लिख दिया, फिर भी लिख देता हूँ अमोनियम, और हाइड्रोक्साइड तो सेम रहेगा, ये हाइड्रोक्साइड सेम। फिर NaCl, अब NaCl क्या है, मैं कलर चेंज कर देता हूँ। अब ये सॉल्ट्स आ गए बेसिकली, है ना, तो सॉल्ट आ गया तो मैं नाम चेंज कर देता हूँ। तो सॉल्ट कौन से कौन से है? NaCl। NaCl का क्या है? NaCl का नाम है सोडियम क्लोराइड, ठीक है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है, क्लोराइड। CaNO3, ठीक है, CaNO3। अब CaNO3 क्या है? इसको बोलेंगे हम कैल्शियम नाइट्रेट, ठीक है। यहाँ पे देखो NO3 दिख रहा है, HNO3, H को हटाया और उसकी जगह पे मेटल लगा दिया है। ये देखो HNO3 था, H हटाया, Ca लगा दिया, मतलब ये क्या हुआ? एक सॉल्ट हो जाएगा। क्या बोलेंगे इसको? कैल्शियम नाइट्रेट। तो बच्चा क्या बोलेंगे? कैल्शियम नाइट्रेट, ओके। फिर K2SO4, अब SO4 देखो कहाँ पे है, ये देखो H2SO4 दिख रहा है, इसमें से हाइड्रोजन हटाया और पोटेशियम लगा दिया, तो ये क्या बन गया? एक सॉल्ट बन गया। क्या बोलेंगे? पोटेशियम सल्फेट, पोटेशियम और सल्फेट, सल्फेट ये है, सल्फेट, ठीक है, पोटेशियम सल्फेट, ठीक है। मैं थोड़ा ओवर ये लिख रहा हूँ, नहीं तो फिर थोड़ा सा आप बोलोगे, एक मिनट पीछे से लिख देता हूँ मैं, इसको बोलेंगे पोटेशियम, पोटेशियम, अभी ठीक है, चलो अभी एकदम परफेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, अब ठीक है ना, टेंशन नहीं। लास्ट में CaCl2, तो क्या बोलेंगे इसको? कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है, यहाँ से लिख देते हैं इसको calcium chloride, chloride. Next is NH4, क्या होता है NH4? Ammonium, ammonium SO4 क्या होता है? सल्फेट, तो क्या बन गया? अमोनियम सल्फेट। नाम याद करना आसान हो जाएगा अब आपको, है ना, अमोनियम सल्फेट।
ठीक है, अब आपके पास सारे नाम आ गए, nitric ACID, hydrobromic, sulphuric ACID, boric ACID, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, ammonium hydroxide, sodium chloride, calcium nitrate, potassium sulphate, calcium chloride, ammonium sulphate. ठीक है, तो ये सारे नाम, उसके बेसिक रेडिकल, उसके एसिडिक रेडिकल और लास्ट में है टाइप ऑफ कंपाउंड। तो अब देखो मैंने आपको तो ऑलरेडी बता दिया है ना, ऑलरेडी मैंने आपको बता तो दिया है, चलो फिर भी लिख देते हैं। क्या बोला मैंने, अभी आप खुद मुझे खुद बताओगे कि यहाँ पर क्या लिखना है। देखो मैंने क्या बोला, अगर बेसिक में H प्लस आता है, बेसिक में H प्लस आया तो क्या होगा बोलो, बेसिक में H प्लस आया तो क्या होगा, बेसिक में H प्लस आया तो ACID होगा। तो बोलो ये क्या होगा, ये भी एक ACID हो जाएगा। ठीक है बेटा, ये भी क्या हो जाएगा, ACID हो गया। ठीक है, दूसरा क्या है, अगेन H प्लस आ गया तो ये भी क्या हो जाएगा, ACID हो जाएगा। ठीक है, देखो यहाँ पर भी क्या है, H प्लस आ गया तो ये भी क्या है, एक, ये भी एक ACID हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, H B O, H three B O three, तो अगेन एच बी क्या है यहाँ पर, H प्लस बेसिक में आ गया तो ये भी क्या हो जाएगा, एक ACID हो जाएगा। उसके बाद एक NaOH, तो जहां पे OH बेस, कहां पे देखो एसिडिक रेडिकल में, एसिडिक रेडिकल में जहां पे OH आ जाता है उसको क्या बोलेंगे, बेस, तो ये बन गया बेस। नेक्स्ट क्या है, ये भी बेस हो जाएगा, OH है। ये क्या है, ये भी बेस हो जाएगा। ठीक है, फिर ये क्या है, ये भी बेस हो जाएगा। ठीक है बेटा, लास्ट में देखो अब Na और Cl, अब देखो यहाँ पर Cl देखो कहाँ पे था, ये HCl दिख रहा था, HCl में से H हटाया और N लगा दिया, मतलब ये क्या बन गया, ये तो बन गया सॉल्ट। जहां पे हाइड्रोजन है ना, देखो ACID में जहां पर भी H वाला पार्ट है, क्या बोला मैंने, ACID में जहां पर भी H वाला पार्ट है उस H को हटाया, उसकी जगह पे मेटल लगा दिया, तो क्या बन गया, सॉल्ट बन गया। तो ये क्या हो जाएगा, सॉल्ट। ये क्या हो जाएगा, अगेन ये भी क्या है, एक सॉल्ट। और क्या है, ये भी सॉल्ट, ये भी सॉल्ट है। और नीचे कौन सा है, ये भी सॉल्ट है, ओके। और लास्ट वाला ये भी सॉल्ट है, ठीक है, ये सॉल्ट हो गया। ठीक है, तो ये सॉल्ट हो गया। तो यहाँ पे जनरली अब आपको क्लैरिटी आ गई होगी, है ना, जनरली यहाँ पे आपको क्लैरिटी आ गई होगी हम लोग कैसे डिस्कस कर रहे हैं, इस टेबल को कैसे फिल करना है। तो कुछ ACID है, है ना, कुछ बेस है और कुछ सॉल्ट है। तो अगर आप देखो तो हमारे पास, अ, चार ACID है, चार बेस है और कुछ पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हमारे पास सॉल्ट है। तो इस तरह से इस टेबल को फिल करना है। ठीक है, I hope it is clear now, समझ में आ गया कैसे फिल करना है। तो मैं एक बार इसको समराइज कर देता हूँ बस जल्दी से, है ना, कंफ्यूजन ना हो, लास्ट में एक समराइज, समराइज कर देता हूँ। जब कभी भी बेसिक रेडिकल में H प्लस आएगा उसको हम ACID कहेंगे, जब एसिडिक रेडिकल में कभी भी OH नेगेटिव आपको दिख जाएगा तो उसे हम बेस कहेंगे। और अगर ACID आपको दिखा, कोई भी ACID, ठीक है, तो मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ ऊपर से, मैंने शायद वो मिटा दिया, क्या क्या किया, तो इसको मैं दो मिनट हटा देता हूँ। हम्म, तो जब कभी भी कोई ACID होगा, है ना, ACID, तो ACID का नाम मैं डाल रहा हूँ लेट्स से HCl, ठीक है, तो HCl में से H को हटा दो, H की जगह पे क्या लगा दो, कोई भी मेटल, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेटल, इसको हटाओ, मेटल प्लस ये जो पार्ट रिमेनिंग पार्ट है, ठीक है, रिमेनिंग पार्ट क्या है, जैसे Cl है, या और भी कोई होगा, जैसे फॉर एग्जांपल Br है तो यहाँ पे Br लिख दो, यहाँ पे अगर H SO4 है तो यहाँ पे SO4 आ जाएगा। बेसिकली क्या करना है, किसी भी ACID में, अब आप देख रहे हो ना इतने सारे ACID है, उस ACID में से जो H वाला पार्ट है उसको हटा दो, H वाला पार्ट को हटा के और क्या लगा दो, उसकी जगह पे मेटल लगा दो, तो वो क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं कि H को हटाओ, ठीक है, ये H को रिमूव करो और यहाँ पे क्या लगाना है, एक मेटल, ठीक है, मेटल लगा दो, प्लस जो Cl है वो तो एज इट इज रहेगा। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, इस पार्ट को हम कह सकते हैं सॉल्ट। क्या कहेंगे इसको, सॉल्ट, ठीक है। तो acid base in salt without taste किए भी आपको पता लग सकता है उनका नाम देखकर, उनका केमिकल फॉर्मूला देखकर। तो केमिकल फॉर्मूला और नाम देख के आप एटलीस्ट पहचान तो सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा सा, थोड़ा सा ट्रिकी था, मुझे समझ में आ रहा है, फर्स्ट टाइम आपके लिए है, थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन एक दो बार आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो आपको आ जाएगा। ये बहुत मुश्किल नहीं है, है ना। इसकी प्रैक्टिस हम लोग कंटिन्यूसली करते रहेंगे, ये आ जाएगा। बट आपके लिए भी मैंने ये फिल करके दे दिया है, ठीक है। तो अगर आपको होमवर्क है तो होमवर्क <laughs> हो गया है। चलो नेक्स्ट, आयनिक कंपाउंड के बारे में बात करें तो आयनिक कंपाउंड के बारे में ऑलरेडी डिस्कशन तो हो चुका है, लेकिन अभी आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में हो, थोड़ा आयनिक कंपाउंड के बारे में आपको नहीं आइडिया है तो हम लोग थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं खाली जल्दी से। देखो दो टाइप के कंपाउंड जनरली हम बात करते हैं, एक आयनिक और एक कोवेलेंट। अगर आपको इसके बारे में आइडिया नहीं है तो हमारा ना, इसी चैनल पे एक और वीडियो है मेरा जिसमें आयनिक कंपाउंड और कोवेलेंट कंपाउंड आपको मिल जाएगा। तो जब ionic compound covalent compound detail में देखोगे ना, समझ में आ जाएगा कैसे बन रहे हैं वो, है ना। तो यहाँ पे आयनिक कंपाउंड किससे बनते हैं, आयन से बनते हैं। किससे बनते हैं, आयन से बनते हैं। आयंस क्या होते हैं, ions are charge particle, ions are charged particles. Charge particles क्या होते हैं, कैसे आते हैं, चार्ज पार्टिकल के ऊपर चार्ज कहां से आया? ये जो चार्ज पार्टिकल, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको क्या बोला, आयन क्या है, स्टार्टिंग में मैं आपको बताया कि आयन है, ठीक है। अब ये आयन आयनिक कंपाउंड है इसलिए वो आयन से बना, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ये तो आप, मैंने आपको बताया कि ये है बेटा चार्ज्ड पार्टिकल, लेकिन ये चार्ज पार्टिकल के ऊपर चार्ज कहां से आ रहा है, मैं ये पूछ रहा हूं, इसके ऊपर चार्ज कहां से आया? तो पहला तो ये है कि आयन है, इसके ऊपर चार्ज पार्टिकल है, तो इसके ऊपर चार्ज कहां से आया? तो चार्ज कैसे आता है, चार्ज आता है इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने से या इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने से। तो यहां पे हम कह सकते हैं ट्रांसफर, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन डोनेट या तो एक्सेप्ट, इसको हम क्या कह सकते हैं, इसी पार्ट को मैं कह सकता हूं डोनेशन और डोनेशन और एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन।
तो इलेक्ट्रॉन को मैं एक्सेप्ट करूं या डोनेट करूं, उससे क्या होता है, मेरे पास जो एटम हो वो चार्ज हो जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं बात को, अगर कंफ्यूजन है तो एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमें यहाँ दिया गया है Na का सोडियम, ठीक है, क्या दिया है, सोडियम, ठीक है, और एक दूसरा है क्लोरीन, ठीक है। दोनों को समझते हैं कैसे। देखो यहाँ पे आप ध्यान से, यहाँ पे दो मिनट के लिए देख-, देखो, समझ में आ जाएगा पूरा का पूरा केस। क्या हुआ है, यहाँ पे हमारे पास Na है, Na का एटॉमिक नंबर क्या होता है, Na का एटॉमिक नंबर होता है 11, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, Na का एटॉमिक नंबर है 11, 11, क्लोरीन का होता है 17, ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो पीरियोडिक टेबल में आप जाके देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एटॉमिक नंबर ही तो बोला मैंने। अब एटॉमिक नंबर 11 है तो यहाँ पे इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन, इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। कैसे किया गया है, पहले शेल में देखो, पहले शेल में सिर्फ दो है, यहाँ पे देख रहे, देख पा रहे हो आप, ये पहले शेल में दो है, यहाँ पर सिर्फ दो। सेकंड में कितना है, दो, दो, दो और दो, कितना हो गया, चार और ये चार, आठ। तो दूसरे में आठ है, पहले में दो, दूसरे में आठ और तीसरे में एक है, ठीक है। तो कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, two comma eight comma one. ये आपको ऑलरेडी आता भी होगा, नहीं आता तो again you can watch my video, ठीक है, हमारा वीडियो ऑलरेडी इस पे है, चैनल पे है, तो वो चेक कर लो आप, समझ में आ जाएगा कि ये कैसे आया, ठीक है। अब यहाँ पर लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है, ठीक है, लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर देखो लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। सिमिलरली क्लोरीन के लिए मैंने क्या किया, इलेक्ट्रॉनिक इसका डिस्ट्रीब्यूशन किया, तो ये बन जाता है two comma eight comma seven, ठीक है। तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो 287, यहाँ पर अगेन हमने इलेक्ट्रॉन्स फिल करके रखे। अब देखो छोटी सी बात ये है, छोटी सी बात ये है कि इनके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं या सेवन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकते हैं। क्यों करेंगे ये ऐसा? क्योंकि इनको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है। ऑक्टेट कंप्लीट क्यों करना है सर, इनको ऑक्टेट कंप्लीट क्यों करना है, इनको आठ इलेक्ट्रॉन क्यों चाहिए इनके लास्ट शेल में? क्योंकि स्टेबल होना चाहते हैं, स्टेबल होना चाहते हैं। स्टेबल मतलब क्या? तो स्टेबल मतलब ये होता है कि इलेक्ट्रॉन अपनी लोवेस्ट जो एटम है अपनी लोवेस्ट एनर्जी में जाना चाहता है, वो बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी में नहीं रहना चाहते, तो लो एनर्जी में जाना चाहता है। अब लो एनर्जी का मतलब ये होता है कि वहाँ वो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, वो शांत हो जाएगा। तो इनको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ऑक्टेट रूल फॉलो करना पड़ेगा। ऑक्टेट रूल का मतलब होता है लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे कितना है, एक है, तो अगर ये एक डोनेट कर देगा तो ये इलेक्ट्रॉन तो उड़ जाएगा, तो बचेगा कौन सा, ये लास्ट शेल हो जाएगा। तो ये लास्ट शेल हो जाएगा, तो ये बेटा इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, आठ, मतलब उसका ऑक्टेट कंप्लीट है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ये सेवन किसी को डोनेट कर दे या तो एक को क्या करे, एक्सेप्ट कर ले, तो अभी भी क्या होगा, इसका आठ कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि सात को डोनेट करेगा तो ये बन जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये लास्ट बन जाएगा, और एक एक्सेप्ट कर लेगा तभी भी ये आठ हो जाएगा। लेकिन हम दोनों कंडीशन में से फॉलो कौन से करेंगे, दोनों कंडीशन में से फॉलो कौन सी करेंगे, तो फॉलो हम वो करते हैं, फॉलो हम कौन सी करते हैं, देखो इसके लिए ऑलरेडी हमने बता दिया, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है, आपको आना चाहिए, आपको कुछ भी छूटना नहीं चाहिए बच्चा। मैक्सिमम नंबर कितने हम इलेक्ट्रॉन डोनेट एक्सेप्ट कर सकते हैं वो मैं लिख रहा हूँ, maximum number of electrons that can be donated, that can be donated or accepted is 4। कितना बोला मैंने, कितना बोला, चार, फोर। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो मैं डोनेट कर सकता हूँ या एक्सेप्ट कर सकता हूँ वो कितने हैं, चार हो सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा चार, उससे कम, उससे ज्यादा नहीं हो सकते। तो अब सात वाला केस तो पॉसिबल ही नहीं ना, एक्सेप्ट तो हो ही नहीं सकता सेवन, यहाँ पे डोनेट भी नहीं हो सकता, तो सेवन वाला केस हटा दो, सेवन का केस ही गया, ये सेवन उड़ जाएगा, ये सेवन उड़ जाएगा, उड़ा दिया। अब देखो अगर आपने इसको उड़ा दिया है तो बचा क्या है, अब बचा क्या, तो इसका मतलब ये कि ये एक इलेक्ट्रॉन भाई साहब एक्सेप्ट करेंगे और ये एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे, जिससे हमारा इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा ये स्टेबल हो जाएंगे। करके देखो क्या होगा, तो ये क्या करेंगे, अपना एक इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, तो जैसे ही इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो ये क्या बन गया टू कॉमा एट, क्योंकि एक को डोनेट कर दिया। जो एक डोनेट किया था वो उसने एक्सेप्ट किसने किया, इसने किया। इसके पास कितने थे, सेवन थे, अब कितने हो गए, एट हो गए। ठीक है, देख रहे हो, ये देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, सोडियम के पास टू एट वन था, एक डोनेट किया तो एक डोनेट किया तो कितना हो गया टू कॉमा एट, क्योंकि ये तो एक चला गया। और यहाँ पर देखो टू एट सेवन है, तो सेवन ने जो इसने डोनेट किया था वो इसने एक्सेप्ट किया, सोडियम ने जो डोनेट किया वो क्लोरीन ने एक्सेप्ट किया, तो कितना हो गया टू कॉमा एट कॉमा एट। अब ये जो दोनों चीजें हैं, इन दोनों चीजों को आप ध्यान से देखो, इनके लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं देखो आठ है, यानी इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। अगर इसका ऑक्टेट कंप्लीट है तो ये स्टेबल हो चुका है। तो अब स्टेबल तो हो गया, लेकिन इसके ऊपर चार्ज कैसे आया? ये जो चार्ज पार्टिकल की बात चल रही थी, ये आयनिक कंपाउंड आप बोल रहे थे आयन से बनता है, चार्ज पार्टिकल से बनता है, वो चार्ज किधर है? वो चार्ज दिखाओ मेरे को, वो चार्ज किधर है? तो चार्ज देखते हैं, आओ आओ आओ, तो चार्ज कहां से आया? देखो यहां पे देखो ध्यान से, अब समझ में आ जाएगा पूरा। Na था, है ना, Na था, इलेक्ट्रॉनिक इसका एटॉमिक, एटॉमिक नंबर इलेवन था। ओहो, हम्म, देखो ये हमारा सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर इलेवन, इसका कॉन्फ़िगरेशन था टू कॉमा एट कॉमा वन, ठीक है ना, यहाँ तक तो बात समझ में आ गई थी। सिमिलरली क्लोरीन का देख लो, क्लोरीन था, एटॉमिक नंबर था सेवनटीन, तो यहाँ पर क्या था टू कॉमा एट कॉमा सेवन, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था, ठीक है। इस वक्त इसके पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कितने थे, सॉरी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन्स कितने थे, तो इसके पास प्रोटॉन भी ग्यारह ही होंगे और इलेक्ट्रॉन भी ग्यारह ही होंगे, क्योंकि वही तो फॉर्मूला क्या था, atomic number will be equal to number of protons and number of protons will be equal to number of electrons, ठीक है। यहां पर देखो, यहां पर देखो, तो यहाँ पर कितना हो रहा है, प्रोटॉन्स कितने होंगे, सत्रह ही होंगे। क्यों? क्योंकि प्रोटॉन्स कोई कहीं पर भी रोल प्ले करते नहीं, वो जितने हैं उतने ही रहेंगे, कभी चेंजेस नहीं होते उनके अंदर। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, तो जितने प्रोटॉन है उतने ही इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अब ये जो बात है, है ना, यहाँ पे आप जो देख रहे हो दो चीज़ों को, ठीक है, इन दो चीज़ों को देख रहे हो, मैं इसको थोड़ा सा समझा देता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने लिखा प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये सेवनटीन सेवनटीन। अब देखो बात ध्यान से, जैसे ही मैंने क्या किया, जैसे ही मैंने अपना इस एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया, तो भाई साहब ने क्या किया, ये उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया, तो इसका स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन क्या बना, टू कॉमा एट, बराबर है कि नहीं, यही बना ना। इसका क्या बना, इसका बना टू कॉमा एट कॉमा एट, यही बना ना, बराबर है कि नहीं। अब ये जो फाइनल कॉन्फ़िगरेशन बनता है, जो लास्ट कॉन्फ़िगरेशन बना, इसके लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं, बराबर है। अब ध्यान से देखो, अब ध्यान से देखो, अब देखने जैसी बात है, यहां पर देखो, अब मैं आपको या इसके नीचे लिख दो, चलो। अब देखो यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स मुझे बताओ। प्रोटॉन तो सेम ही रहेंगे, उसके अंदर तो कोई चेंजेस हुआ नहीं, तो ये ग्यारह के ग्यारह ही रहेंगे। लेकिन इलेक्ट्रॉन्स का क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भाई, इलेक्ट्रॉन तो दस ही नजर आ रहे हैं ना मेरे को, दस। यहां पे देखो प्रोटॉन कितने हैं भाई साहब और इलेक्ट्रॉन कितने हैं भाई साहब। प्रोटॉन कितने रहेंगे, वो तो सेम ही रहेंगे जो पहले थे, कितने थे, सत्रह थे, वही रहेंगे। लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, अब कितने हो गए, दो और आठ दस और आठ अट्ठारह हो गया ना, एटीन हो गए, एटीन हो गए। मतलब क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज में डिफरेंस आ गया। क्या बोला मैंने, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज में डिफरेंस आ गया। पहले ऐसा नहीं था, पहला क्या था, पहला पॉजिटिव और नेगेटिव, ये देखो proton positive electron negative same है, proton positive electron negative same है, इसीलिए एटम कैसे होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। ये क्या था, न्यूट्रल था। क्यों न्यूट्रल था, चार्ज सेम था। ये भी कैसा है, न्यूट्रल है। क्यों, क्योंकि चार्ज सेम है, पॉजिटिव चार्ज है नेगेटिव चार्ज इज सेम। लेकिन यहां पे देखो, यहां पे देखो सत्रह अठारह दस ग्यारह, मतलब इधर देखो, अगर आप इस क्लोरीन को देखो तो क्लोरीन पे कौन सा चार्ज ज्यादा है, नेगेटिव चार्ज ज्यादा है, इसलिए Cl को माइनस लिखेंगे। और इस पे चार्ज कौन सा ज्यादा है, तो पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, इसलिए इसको Na प्लस लिखेंगे। आ रहा है समझ में? समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है? देख लो, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, बेसिक से बेसिक बात भी आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए, कोई कंफ्यूजन रहना ही नहीं चाहिए, ठीक है। ये क्लियर है? तो इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम कहते हैं आयंस, इनको हम कह सकते हैं रेडिकल्स, बहुत सारे नाम इनके। तो अब देखो, अब देखो आयंस की अगर हम बात करें, आयन, तो आयन और रेडिकल, ये दो चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। रेडिकल, अब आयंस में दो कैटेगरी होती है, एक होती है कैटायन, ठीक है, क्या होते हैं कैटायन, और दूसरी होती है एनायन।
रेडिकल्स में क्या होते हैं? रेडिकल्स में भी दो होती है, एक होती है बेसिक और एक होती है एसिडिक। क्या बोला मैंने? बेसिक रेडिकल्स या एसिडिक रेडिकल्स, ठीक है, बेसिक रेडिकल्स या एसिडिक रेडिकल्स। अब देखो जरा ध्यान से, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये जो Na plus और Cl minus बना, इसको हम कहाँ पे प्लेस करें? इसमें देखो, अब देखो ये जो बेसिक रेडिकल्स है, है ना, यहाँ हमारा Na plus और ये हमारा Cl minus, Na plus Cl minus, ठीक है। अभी समझ में आ रहा है कुछ? अभी समझ में आ रहा है कुछ? जैसे आप इस टेबल को देखो, इस टेबल की बात कर रहा था मैं, यहाँ पे जो बेसिक रेडिकल है आप देख रहे हैं, बेसिक रेडिकल कौन से हैं? जो पॉजिटिव वाले हैं, ठीक है, जो पॉजिटिव वाले हैं। यहाँ पे क्या हो गया, जो पॉजिटिव वाला है उसको हम क्या कहेंगे? बेसिक रेडिकल, ठीक है। इसको हम नाम क्या लिख देंगे? बेसिक रेडिकल्स, ठीक है। ये हो गया बेसिक रेडिकल्स, और ये हमारा क्या हो जाएगा? एसिडिक रेडिकल्स। रेडिकल आएगा, रेडिकल्स नहीं आएगा, ठीक है। अभी समझ में आ गया, थोड़ा क्लियरिटी है, थोड़ा समझ में आ रहा है किसको बेसिक कह रहे हैं, किसको ACID कह रहे हैं, क्यों क्या कह रहे हैं, अभी समझ में आ गई बातें, ठीक है। अब देखो समझने की बात इतनी सी है कि अगर आपको वो बात समझ में आ गई तो बड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए अब काम। क्यों? देखो अब हम क्या करें, dissociation of ionic compound. Ionic compound का एक एग्जांपल हमने लिया था भाई साहब NaCl का, तो Na plus था, Cl minus था, दोनों मिलने से क्या बना? NaCl बना। ये क्या है? ये है सॉल्ट, इसको बोलते हैं नमक, है ना, नमक, कॉमन सॉल्ट, हिंदी में बोलते, इंग्लिश में बोलते हैं कॉमन सॉल्ट, ठीक है बेटा, यही तो है, यही तो है। अब इस सॉल्ट को जब मैं पानी में डालता हूं तो क्या होता है, इसके जो, इसके जो अंदर के जो पार्टिकल है ना, अब देखो यहां पे देख लो एक बार फिर से, ये जो Na और Cl है, ये Na है और ये Cl है, ठीक है, किससे बना था? Na plus और Cl minus से बना था। लेकिन एक बार जब वो दोनों जुड़ गए थे, क्यों जुड़े थे? क्योंकि इसके बीच में एक फोर्स था, उस फोर्स को क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। क्या बोलेंगे उसको? इलेक्ट्रोस्टैटिक। ये फोर्स रहती है इसके बीच में, है ना, ये फोर्स जो है ना दोनों को जोड़ देती है, दोनों को ज्वाइन कर देती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, है ना। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या कर रही है, दोनों को कंबाइन कर देती है। अब इसकी वजह से क्या बना? NaCl बना। अब वो NaCl क्या है, उसी को तो नमक कह रहे हैं, उसी को तो खाने में हम डाल के खाते हैं, है ना। तो भाई साहब अब ये बन गया नमक, ठीक है। अब इस नमक को हम डालते हैं पानी में। जैसे अगर हम इस पानी में डालते हैं तो क्या होता है, इसका हो जाता है डिसोसिएशन। डिसोसिएशन का मतलब ये है कि अब देखो पहले ये जुड़ा हुआ था, अगर आपको देख रहे हैं, है ना, पहले ये कैसा था, पहले ये जुड़ा हुआ था, अब इसका क्या हो गया, अब ये टूट गया है। कैसे टूट गया? क्योंकि इसमें पानी चला गया है। तो अब देखो ये आयन देख रहे हो, ये वाला, और ये वाला, ये देखो, ये ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है और ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, ये दोनों अलग अलग है, है ना। अब दूर से देखोगे तो क्या है, ये ब्लैक वाले प्लस मतलब Na वाले हैं, ये Na क्या है, पॉजिटिव है, और Cl जो ये ग्रीन वाला है ना, ग्रीन वाला, वो Cl है। तो NaCl दोनों अलग अलग हो जाते हैं। तो जैसे ही पानी में डालोगे तो क्या हुआ भाई साहब, ओ भाई साहब क्या हुआ, ये देखो, ये बन गया Na प्लस और Cl माइनस, ये टूट गए हैं। क्या हो गया, टूट गए। तो यहाँ पर अब वही चीज आपको बताई गई है, यहाँ पे वही चीज बताई गई है कि NaCl सॉलिड स्टेट में था, यहाँ पे S लिखा हुआ दिख रहा है, ये सॉलिड स्टेट बता रहा है, मतलब कैसा था, सॉलिड स्टेट में था, क्रिस्टल फॉर्म में था। जैसे मैंने पानी डाला डिसोसिएशन हो गया और Na प्लस बन गया और Cl माइनस बन गया, लेकिन यहाँ पे AQ लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, एक्वस सोल्यूशन बन गया। एक्वस का मतलब होता है पानी का बन, पानी के अंदर डाला हुआ, मतलब नमक को पानी में डालोगे तो एक एक्वस सोल्यूशन बनेगा, किसका, NaCl का, ठीक है। तो भाई साहब बात कुछ ऐसी है कि अब हम कभी भी नमक को अगर पानी में डाल रहे हैं तो वो दो पार्ट में टुकड़े हो जा रहा है, जिसमें से उसका पॉजिटिव पार्ट और नेगेटिव पार्ट, यानी कैटायन और एनायन, यानी बेसिक रेडिकल और एसिडिक रेडिकल अलग-अलग हो जाते हैं। अब यहाँ पे अलग कैसे हो गए वो आप देख सकते हो, इसको जूम करके दिखा दिया। देखो यहाँ पर Cl माइनस जो ग्रीन वाला है और Na प्लस जो ब्लैक वाला है, दोनों अलग-अलग हो चुके हैं। तो कैसे डिसोसिएशन ऑफ आयनिक कंपाउंड होता है, आयनिक कंपाउंड को पानी में डालो, दोनों टुकड़ा अलग-अलग हो जाता है, बीच में पानी चला जाता है। ये Na है, ये Cl है, जुड़ गए थे, पानी गया दोनों में के बीच में से, तो दोनों अलग-अलग हो गए। डिसोसिएशन ऑफ आयनिक कंपाउंड। अब चलते हैं अपना लास्ट टॉपिक, और बहुत सिंपल टॉपिक, इससे सिंपल कुछ भी नहीं है दुनिया में। इसको बोलते हैं Arrhenius theory of acids and bases. अब ACID किसको कहते हैं, अब आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, अब आपको टेंशन की बात नहीं है, अब आपने सब समझ के रखा है। डेफिनेशन पे आ जाओ जो बुक के अंदर है। An acid is a substance which dissolving in water gives rise to H plus ions. ये देखो ध्यान से क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर H प्लस आयन आपको मिलेगा जब आप किसी ACID को पानी में डालोगे। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जैसे सर HCl है, क्या है, एक ACID है, जब इसको पानी में डालोगे ना तो ये H प्लस बन जाएगा और Cl क्या बनेगा बेटा, माइनस बन जाएगा। तो अगर कुछ ऐसा हो रहा है ना सर, तो इसका मतलब क्या है, ये, ये क्या है, ये ACID है। अगर इसको पानी में डाला और H प्लस आयन नहीं मिला तो ACID फिर नहीं होगा, फिर नहीं होगा। लेकिन अगर मेरे को H प्लस आयन दे रहा है कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल, कोई भी ऐसा कंपाउंड जो पानी में डालने पे H प्लस दे रहा है, तो वो ACID है भाई साहब, बच गए ना उससे एकदम। अब यहां पर एग्जाम्पल दे दिए है ना तुमको बताने के लिए कि ये कुछ एग्जाम्पल है, कौन कौन से हैं, H C L, H two S O four, H C, H two C O three. पहला कौन सा है, HCl, इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्लोरिक ACID. अभी इसके बारे में हमने वो लिस्ट में लिखा ही है, है ना। H two S O four ये क्या है, इसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक ACID, और ये क्या है, इसको बोलते हैं carbonic acid, H two C O three carbonic acid. तो देखो तीनों को एग्जांपल दिए। HCl हमने क्या लिया, गैसियस फॉर्म में लिया था, उसको पानी में डाला तो H प्लस बन गया, कैसे, एक्वस में, और Cl भी क्या बना, एक्वस में। तो अब दोनों टुकड़े हो गए, अलग अलग हो गए। H प्लस आयन मिला कि नहीं मिला, H plus मिला मतलब ये ACID है। H2SO4 liquid form में था, उसमें मैंने क्या किया, पानी के अंदर ये ACID डाला, ठीक है। पानी में क्या करूंगा, ACID में पानी नहीं डालना है, ACID में पानी नहीं डालना है, पानी में ACID डालना है। ऐसा क्यों? ACID में पानी डालोगे ना वो रिएक्ट करेगा, उड़ जाएगा बाहर। पानी के अंदर ACID डालोगे तो पानी रिएक्ट ज्यादा नहीं करेगा, पानी थोड़ा इजीली इसको एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना। तो जैसे जैसे ही मैं H2SO4 liquid को क्या कर रहा हूँ बेटा, डिसोसिएट करने के लिए क्या करता हूँ, उसके अंदर पानी डालता हूँ, नहीं उल्टा करता हूँ, पानी में ACID डालता हूँ, तो क्या होगा, H plus ion और H two, H S O four, है ना, H S O four ये मिलता है। तो यहाँ पे फिर से मुझे क्या मिला, H plus ion, मतलब ये क्या हुआ, अगेन एक ACID है। दूसरा यहाँ पर देखो ये H S O four, ठीक है, इसका डिसोसिएशन करूंगा, फिर से क्या मिल रहा है मुझे, H plus ion, मतलब ये भी क्या है, ये भी एक ACID है। तो जब भी कभी मैं एक कंपाउंड को पानी में डालता हूं, उससे H plus ion release होता है, तो उससे हम कहेंगे कि ये क्या है, ये एक ACID है। अब आप आगे पढ़ोगे कि जब ज्यादा H plus release होते हैं तो वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग ACID होता है, और जब कम H plus ion release होते हैं तो वो वीक ACID होता है। ये हम आगे नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। अब बेस की बात कर लेते हैं, है ना, फटाफट से। तो बेस की बात जब हम कर रहे हैं तो यहां पर क्या लिखा, a base is a substance which on dissolving in water gives rise to OH negative ion। क्या बोला भाई साहब ने कि OH negative ion release होने चाहिए, कब, जब किसी बेस को पानी में डालोगे तब। तो पानी में डाल के देखने के बाद ही मालूम पड़ेगा। तो हमने क्या लिया, यहां पर एग्जाम्पल लिए हैं NaOH और CaOH, जिसको बोलते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, ये हमने लिया सॉलिड स्टेट में और इसमें पानी डाल दिया। पानी डालने के बाद क्या हुआ, Na plus बना और OH नेगेटिव बना। अब ये OH नेगेटिव बना मतलब 100% ये क्या हो गया, ये तो एक बेस की इंडिकेशन है। और सिमिलरली कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिया, फिर पानी डाला तो कैल्शियम, और फिर से क्या बना, अगेन OH नेगेटिव, मतलब ये भी क्या है, बेस का एक इंडिकेशन है। जहां पर भी आपको OH नेगेटिव दिख जाए पानी में डालने के बाद बेस, जहां पे H plus दिख जाए पानी में डालने के बाद ACID. लेकिन बेटा ये तो चीजें कैसे मैंने बताया, कुछ चीजें आपको एक्सपेरिमेंट करके पता चलेंगी, कुछ देख के पता चल जाएंगे, कुछ टेस्ट करके पता चल जाएंगे। लेकिन किसको टेस्ट करना है, किसको टेस्ट करना है, किसको देख के पढ़ के समझना है, किसको एक्सपेरिमेंट करना है, ये हम धीरे धीरे समझेंगे, है ना। अभी आपका स्टार्टिंग है, धीरे धीरे हम लोग इस पे एंड में आएंगे। तो आज ही हमने जो पढ़ा बेटा कि बेसिक बेसिक था जो हमने कुछ पढ़ा, ये बेसिक लेक्चर था जिसमें बेसिक बेसिक काफी सारी बातें बताई गई, मतलब रेडिकल्स क्या होते हैं, आयंस क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, और ACID का उनका, ACID के साथ उनका क्या रिलेशनशिप है, ये बेसिक बारे में हमने बात की। लेकिन जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें आपको in detail hard core acid के बारे में समझाया जाएगा, क्योंकि अभी स्टार्ट हो गया ACID बेस, अब हार्ड कोर आपका चैप्टर स्टार्ट होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं।